नमस्कार दोस्तों, दीपावली और छठ की आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। त्योहारों का समय है, उल्लास का समय है, लेकिन ये सिविल सेवकों के लिए जो तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण समय है कि वो अपनी तैयारी को एक नया आयाम दे सकें। क्लासेस बंद हैं, कॉलेज बंद हैं और ये समय है आप अपना चिंतन करें, अपने आगे की प्लानिंग करें और आने वाले समय में जो आपको प्रिपरेशन करनी है उसके लिए अपना फाउंडेशन बनाएं, ज़बरदस्त तरीके से बनाएं और आगे अपनी तैयारी को लेकर चलें। जिनको 2020 देना है उनके लिए बहुत क्रूशियल टाइम है, तो वो कोशिश करें कि दीपावली के त्यौहार को वो सिर्फ एक दिन तक ही रखें, बाकी अपना पूरा समय वो जो क्लासेस में पीछे छूट गया है या जिसका रिवीजन नहीं हुआ है, जिसके क्वेश्चन नहीं लगे, उन पर वो लगातार फोकस करें। सपोज दैट हिस्ट्री या पॉलिटी या ज्योग्राफी, इस पर आप अपना सबसे ज़्यादा फोकस करके रख सकते हैं। जब आप यहाँ फोकस करके रखेंगे तो आपको फायदा ये होगा कि दीपावली के आने के बाद जब आपकी टेस्ट सीरीज शुरू होगी तो आप उसमें लगातार तेजी से अपने इनपुट दे पाएंगे और वहां काफी अच्छा काम करेंगे। तो दोस्तों ये एक ऐसा इनपुट रहा जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप इस हिसाब से अपनी तैयारी को लेकर चलें। जिनको 2021 देना है, 22 देना है, वो इसी बीच में जो बेसिक NCERT है उसका अध्ययन प्रारंभ करें। एटलीस्ट कम से कम वो हिस्ट्री और ज्योग्राफी की NCERT 6 से 12 तक की ये कोशिश करें कि इसमें रीड करें, या जो गवर्नमेंट की मैगजीन है जैसे योजना या कुरुक्षेत्र उसको रीड करें, या एटलीस्ट अपना टाइम मैनेजमेंट फिक्स करें, जैसे अपनी बॉडी को सही कर सकते हैं, देर तक सोने की आदत है तो उसको थोड़ा सा सही कर सकते हैं, अपना जो है वो टाइम टेबल सुधार सकते हैं, अपनी सेहत पे ध्यान दे सकते हैं, सबसे महत्वपूर्ण है। जो कोई भी एक्सरसाइज अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो ये सबसे राइट टाइम है, ताकि अगर आपको दिन में थकान भी लगे तो आप उस थकान को जो मिटिगेट कर लें, आपकी क्लासेस में बर्बाद नहीं होंगी। तो दोस्तों ये जो चीज़ें करके अपने इन छुट्टियों को बहुत फ्रूटफुल कर सकते हैं। बाकी आपके दिमाग में कोई भी प्रश्न आ रहा है, जैसे कि क्या तैयारी करनी है, कैसे करनी है, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, कैसे आगे चीज़ों को लेकर जाना है, तो गोरखपुर में 31 तारीख को होटल अवंतिका में मैं पहुंच रहा हूं सेमिनार के लिए। आप भी बड़ी संख्या में अपने पेरेंट्स के साथ पहुंचे ताकि हम बातचीत कर सकें, आपके अंदर मैं वो विश्वास पैदा कर सकूं ताकि आप कोई भी एग्जाम अगर देना चाहते हैं उसको आप क्वालिफाई करिए। तो दोस्तों 31 अक्टूबर को सुबह 11 बजे होटल अवंतिका में गोरखपुर उत्तर प्रदेश में, अगर आप देवरिया में हैं, कुशीनगर में हैं या आसपास के क्षेत्रों में हैं तो आप भी वहां पहुंच सकते हैं और एक अच्छा गेट टुगेदर होगा, मिलेंगे, बैठेंगे और आपकी जो स्ट्रेटजी उस पर मैं व्यक्तिगत रूप से काम कर पाऊंगा। यही हमारा एक प्रयास है। जुड़े रहिए, त्योहारों को अच्छे से मनाइए, लेकिन अपनी पढ़ाई को भी आगे लेकर जाने का यही सबसे उचित समय है। धन्यवाद।